नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रेगनसी के दौरान इंबली खाने के विशाय में क्या ये फाइदे मंद है या फिर फाइदे मंद नहीं है और इसका क्या प्रभाव पड़ता है आपके बच्चे के ओपर तो चलिए सारी के सारी बात हम इस वीडियो में करेंगे समझेगे तो वीडियो को शुरू करते हैं Pregnancy के शुरुवाती स्टेज से ही शुरुवाती दिनों से ही आपके अंदर जी मचलाने की समस्या हो सकती है सुबह सुबह उठते ही आपको उल्टी आने की प्रवती होती है आपका जी मचलाता है और आपके खाने की पसंद और नापसंद भी चेंज होती है और बहुत महिलाओं को इस समय पे खटा खाने का मन करता है, कुछ निम्बू खाती है, कोई अचार खाती है, कोई इमली भी खाती है और ये कई बार इसलिए भी ज़रूरी हो जाता है क्योंकि आप अगर बहुत ज़्यदा उल्टिया कर रही है, आपका मन मचला रहा है तो इस तरीकी की चीज खाने से कहीं न कहीं आपका मन शान्त होता है, आपका जी मचलाना बंद होता है, ये हमने अक्सर देखा है इमली के अंदर काफी अच्छी मात्रा में आपको फाइबर मिलेगा, जिससे आपको सबसे बड़ा फाइदा होगा प्रेगनेंसी के दौरान होने वाले कब्स के अंदर क्योंकि pregnancy में आपका जो digestion system होता है जो आपकी पाचन प्रणाली होती है वो कमजोर हो जाती है आपको खाना पचाने में मुश्किल होती है वहाँ पे आपका ये fiber बहुत ज़्यादा मदद करेगा और आपको कब्स की समझ से नहीं होगी क्योंकि fiber से आपका खाना सही तरीके से पचेगा तो आपका अनावशक वजन भी नहीं बढ़ेगा प्रेगनेंसी के दौरान आपका अनावशक वजन बढ़ना बिल्कुल भी सही नहीं है आपका जो वजन है वो नियंत्री तरना चाहिए बच्चे का भी बहुत अधिक वजन सही नहीं होता है इमली के अंदर आपको बहुत सारे विटामिन्स मिल जाएंगे दोस्तों इसमें आपको विटामिन A, विटामिन C और विटामिन K मिलेगा और ये सब के सब पोशकतत्व आपके लिए भी जरूरी है और गर्ब में बच्चे के लिए भी बहुत ज़्यादा रक्त की कोई कमीन आ रहे हैं आपके अंदर शरीर के अंदर इसके लिए आपको आइरन की दवाई भी दी जाती हैं कहीं आप एनेमिक न हो जाएं इसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जाता है तो आइरन का सप्लिमेंट जैसे आप ले रहे होंगे लेकिन अगर आप इमल जिन की सप्लाई मिलती है तो दोस्तों काफी फाइदे मंद रहेगी आपके लिए इमली खाना मॉर्निंग सिकनस के लिए तो बहुती बढ़िया उपचार है उल्टी आए तो भी आप थोड़ा सा इमली खा सकती है या फिर इमली का पानी पी सकती है आपके लिए फायदा कर अदर कुछ ऐसे गुड़ पाई जाते हैं जिससे कि रग्त के अंदर जो ग्लुकोज का लेवल है वो कम होता है यानि कि आगर आप बहुत ज़्यादा इमली का सेवन करते हैं तो जितना लेवल को भी इमली का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि इमली खाने से ये समस्या जो है अपना और विक्राल रूप ले लेती है तो बहुत ही कम मात्रा में आपको इमली का सेवन करना है मात्रा की अगर मैं बात करूँ तो आधी चम्मच से भी आधी इमली एक दिन में आपके लिए है उससे ज़्यादा इमली का सेवन आपको नहीं करना है, रोज भी अगर आप इमली का सेवन ना करें तो बहुत बढ़िया है, मातरा की दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो हफते भर में अगर आप एक चममच इमली का सेवन करते हैं तो वो आपके परयाप्त है इससे अधिक आपको इमली का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है वीडियो में इतना ही था अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक बटन को अवश्य दवाएं चैनल में नए है तो सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर आने वाली वीडियो का संदेश मिल सकें मिलेंगे अगली वीडियो में नमस्कार